कि चलिए एक कुश्चन देख लेते हैं यह रहा आपके सामने कुश्चन आपकी किताब का ही है कि फॉर्मिट मैं यही यूज कर लूँगा कि यहां रखें यहां रखें चलो इसको यहीं रखते हैं चलिए आपके सामने यह अकाउंट कब बनेगा नहीं बनेगा अभी पता चल जाएगा हो सकता है इस कुश्चन में बने हो सकता है ना बने तो वो चीज़े आपको पता चल जाएगे कि कुश्चन हर किसी को क्लियर है और आपकी बुक का कुश्चन नंबर वन ही यही है बुक कौन सा है सर जे आर मुंगा चलिए सर कहता क्या है पी एंड कंपनी अफ चेन नई सेंट गुट्स टू ब्रांच हःदराबाद यानि सर एक है न पी एंड कंपनी है और एक इसका ब्रांच का है हःदराबाद ठीक है न अब आगे क्या कहता है जब branch sell goods cash or credit और जो branch है अपना समान दोनों तरीके से बेशता है नगत भी बेशता है और उधार भी बेशता है all the proceeds realize proceeds मतलब seal by the branch send to head office जितने भी हमारा समान BK का न branch क्या करेगा उसको भीज़ देगा किसको भीज़ देगा head office का expense meet by यानि खर्चे जो होगा वो branch नहीं करेगा वो कौन करेगा तो इसका मतलब सारे खर्चे आएंगे ठीक है आगे कहता है except petty cash बोलता है petty cash branch को खुदी करना होगा बाकि सारा वो करेगा आगे कहता है which meet by the branch out of the cash sent by head office जितना cash petty cash भेज़ेगा उस petty cash में से वो खर्चा माइनस कर लेगा दा ब्रांच keeps sales ब्रांच जो है sales जर्नल एंड डेटर लेजर तो यानि जर्नल एंड डेटर लेजर मतलब डेटर सिस्टम फॉलो कर रहा है जो sale है डेटर सिस्टम से है तो सबसे पहले देखो ओपनिंग बैलेस दे रखा है तो हमें क्या करना चाहिए यहां पर लिख ले तू ओपनिंग है न तो सारे के सारे एसेट्स को लिख लेते हैं क्या क्या है हमारे पास स्टॉप कितने का है पांच हजार का उसके बाद डेटर यहां लिख लेते हैं कितने का है 35,000 35,000 इसके बाद पैटी कैस यहीं पर आएगा होता क्या है ये कुछ बच्चों के माइंड में होगा कोश्चन इसके लिए मैं अलग से बताऊगा 150 और बस कहता है गुट सेंट टू ब्रांच बताओ किदर आएगा इधिट साइट में तू इसके याद है क्या बोला था गुट सेंट कितने का है चालिस सब्सक्राहत है आगे कहता है गूट रिटन बाइब ब्रांच ब्रांच नंग रिटन किया तो किधर आएगा रेटेंब बाई गुट्स रेटेंट जाते हैं पच्छिस सो ठीक है चलो पड़ते जाते हैं ये भी हो गया ये भी हो गया ये भी हो गया कैसे सेल्स कहा जाएगा रेमिटेंस में कितने 15 चार आगे कहता है कैस रिसीफ फ्रम laser account, laser का मतलब debtor से है cash receive from कहां गया सर, laser account laser account मतलब किस से है debtor से, तो collection from debtor आ गया कितने 33,000 assets होता है petty cash हमारा assets, मैंने कहा सारे assets यहां लिखना है अब petty cash assets होता है कुछ बच्चों को याद होगा 11 का, कुछ को नहीं होगा तो इसको अगली class के लिए थोड़ा बचा के रखो कि अगली class में फूरा explain कर दूँगा कि कैसे assets है ठीक है न आगे देखा जाए तो goods written by debtor, debtor ने return किया अब सर एक बात बता ना, जो debtor से हमें collection हुआ यहां भी आएगा है कि नहीं, आगर debtor account बना रहे हम, question में बोला prepare branch accounts, good sent to branch, branch account बनाना है good sent good sent हम बाद में सीखेंगे, सिर्फ पहले branch account बोला गया, debtor account नहीं बनाना अब आप देखो कई बार question बोलेगा और नहीं भी बोलेगा तब भी debtor account बनाना भी पढ़ सकता नहीं बना, मैं लिख लेता हूँ cash कितना sent किया हमने उसके बाद बहुता है, sales return customer ने कर दिया, तो यहीं आएगा sales return कितने करें sales return goods return by debtor तीन आजान discount भी यहीं आजाएगा fed dates भी यहीं आजाएगा कितने fed dates है इसके बाद क्या है branch expense meet by echo, salary and wages किदर आएगा two side पाँच हजार इसके बाद rent and rate, rent कितने तीन हजार telephone एक हजार, इसके बाद अदर, भाई कुछ होगा, हमें क्या लेना उसके चक्कर में थोड़ी न पढ़ना, बता दो सरदर क्या है, कितने अब देखते हैं ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया अब cash sent to branch for petty cash, अब हमें head office ने कुछ cash sent किया है, किसके लिए petty cash, उसको यहाँ पे लिखना है इसके लिए मैंने बोला, इसके लिए आपको एक class का wait करना पड़ेगा, जो भी head office petty cash भीजेगा, हमें खर्चे के लिए यहाँ लिखना है petty cash, कितने हैं 1200, ठीक है, क्यों लिखना है सर, क्योंकि इसको मैं अगली class में पूरे detail में explain कर दूँँगा, कि क्यों यहाँ आता है, इसके करने के दो तरीके होते हैं इसके भी दो methods है, petty cash के तो दोनों ही लेके चलना पड़ेगा ठीक है, अब आगे देखते है closing balance, stock आ गया तो इधर आ जाएगा न बाई में बाई balance, क्या क्या आ गया stock कितने का 9000, इसके बाद debtor कितने का 6000 इसके बाद petty cash कितने होगे 100 और कुछ है, बस अब देखो, हमें debtor का opening balance भी पता है, closing भी पता है by debtor, balance sorry, मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, roughly एक by balance to balance bd, पता है balance bd बिल्कुल पता था debtor का 3500, और by balance cd पता है, balance cd बिल्कुल पता है, कितना था हमारा 6000, अब यहाँ से सब कुछ पता है, तो यहाँ balancing figure निकलेगा credit sales अब आप ध्यान से देखो न, तो debtor में अगर आपको examiner कई बार closing balance ना दे, क्या इस पूरे account में closing balance use हो रहा है हो रहा है, तो अगर आपको यहाँ पे closing debtor के जगह पे, वो question mark लगा देता है, भाया हम आपको यह cash यह वाला balance ना दे तो फिर आपको इस account को बना के balancing figure निकालके फिर लिखते, अगर यह दोनों चीजे दे रहा है, तीन चीज, तीसरा opening balance, अगर यह तीनों चीजे आपको मिल रहा है, opening balance closing balance और collection from debtor, जो कि यहाँ use हो रहा है, opening balance closing balance और collection from debtor अगर यह तीनों चीजे question में दे रहा है, तो no need to prepare तो debtor account बनाने का एक ही purpose है, कि अगर balance CD नहीं है, तो यहाँ से find करें, यहाँ use करेंगे, अगर आपको collection from cash नहीं है, तो यहाँ से balancing figure निकालके करेंगे, और अगर opening balance नहीं है, तो यहाँ से balancing figure निकालके करेंगे, तो जरूरत नहीं है बनाने की, लेकिन फिर भी question कहता है कि आपको branch account और debtor account बनाने ही, बनाने हैं तब आप बना देना debtor account अगर नहीं बोला है, जैसे इसमें नहीं बोला गया, और हमें जरूरत भी नहीं है, तो यह बनाने की कोई जरूरत नहीं था ठीक है, तो मैं यहाँ से इसलिए फिलहाल के लिए, इस debtor account को हटा दे, वैसे तो question होई कि हटा के फाइदा क्या है फिर, है ना चलिए, टूटलिंग कर लेते हैं बस 18 नंबर में question आएगा, ऐसा कितने यह हो जाएगा टूटल, इसका टूटल, इसका नीचे एक सो, यह हो गया, 40 बस अब टूटल कर लेते हैं 65 600, यह कितना आगया और यहां आजाएगा टूटल, प्रॉफिट माइनस कर लेते हैं, जरूरी नहीं प्रॉफिट आई, लॉस भी आ सकता है, ध्यान लग लूटल, यह आ रहा है, मेरा बावन पचास 5250, एक बर देख लिए यह खेलकूलिशन क्या रहा है ठीक है, तो क्या आगया हमारा यह, प्रॉफिट, जो निकालना था, क्या है नहीं, नहीं, यह प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो देखो, चैप्टर मेरे हिसाब से, मुस्किल और यह आपके हिसाब से भी मुस्किल नहीं होना चाहिए, लेकिन कंडिशन यही है, कि एक दो छोटे-छोटे पॉइंट्स बढ़ेंगे, इसमें आईपी वाल आउट्स बहुत सारी है, लेकिन ग्यारवी वाली अकाउंट्स को इतना एडवांस बना रखा है, ग्यारवी और बारवी वालों को, जिसमें बच्चा कर नहीं पाएगा, जैसे फाइनल अकाउंट, टाइम लगेगा, इसमें कम टाइम लगेगा, आपका एक्साम में, तीन इलेवन्थ में करा था, उससे तो कहीं एडवांस लेबल पे आ गया है, ठीक है, लेकिन फिर भी बच्चों का मान ला है, ठीओरिटिकल पोर्सन भी एडवांस लेबल पे आ गया है, तो जो आप स्टार्टिंग के बुक देखोगे ना, तो कई बार परसेप्शन यह होता है बुक के सुरू से लेके साथ या आठ चेप्टर आपको सारे ग्यारवी का स्लिवस दे रखा है, इसके पीछे कारण है, कारण यह है, डियू को ऐसा क्यूं स्लिवस में डालना पड़ा, क्यूंकि बीकॉम के अंदर आर्ट्स वाला बच्चा भी आता है, और कॉमर्स वाला और साइन्स वाला भी आता है, अब भाई, कॉमर्स वाला बच्चे तो सीधा फाइनल अकाउंट से स्टार्ट करते हैं, अपना कहानी, क्यूंकि उसने पहले पढ़ रखा है, ट्रेडिंग, पी एंडल, वेंडल, बैलेंस, डेप्रिशेशन, लेकिन आर्ट्स वाला बच्च पैटर्न भी बता दूँगा कि किस में से क्या कोश्चन पूछे जाएंगे, कितने पूछे जाएंगे, वो बात में, ठीक है, क्लियर यहां तक क्रिश्चन सार ऐसा फॉर्मेट भी याद करने की जूरत नहीं, प्रैक्टिस करो, कोई अटमेटिकली हो जाना है, कोई फॉर् प्रैज एक पर यह ट्राइ करके आईएगा, कोशन नमबर टू, होमबक में, ठीक है, कोशन नमबर टू, होमबक में, बिल्कुल सेम है, वही चीज है, देखेंगे, तो आपका गुड्स रिसीव फ्रम एबी सी, तो रिसीव है, तो सेंट हो गया, यह गुड्स रिटन हो गय सारी चीज़े लगबक वही है, मुझे लगता है, इसके नीचे का पार्ट मिसिंग है, देखना बुक में, इसके नीचे भी यह कुछ क्या, यह इतना ही है, यह इतना ही है, चलो, यह होमबक में रहेगा, तो चलिए फटा-फट से आप नोट करना, स्टार्ट करिए, नोटि